हमारे नए Galli News India चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
आवाम का मूवमेंट और आवाम का मूवमेंट औरतें लीड कर रही हैं। तो अगर कल को सरकार से बात करने जाना है तो कोई नेता, कोई एम एल ए, कोई एम पी जाके बात करके नहीं आएंगे और वो ये बात करके नहीं आएंगे कि इसको उठवा दो। अगर उठाना होगा और कब तक चलाना होगा ये आप तमाम लोग डिसाइड करेंगे और आप लोगों के डिसीजन के बाद ये मूवमेंट या तो उठेगा या आगे चलेगा। और कब तक ये मूवमेंट चलेगा, हमें कोई शौक तो है नहीं, किसी को शौक तो है नहीं यहाँ बैठने का, इतनी मुश्किलें झेलने का। हमारे सबके घर बार है, हमारे काम धंधे हैं। अगर हम ग्यारह दिन से यहाँ बैठे हैं या शाहीन बाग के अंदर पचास दिन से ऊपर हो गए वहाँ औरतें बैठी हैं, या ऐसे पचास शाहीन बाग हैं जहाँ औरतें वहाँ बैठी हैं, तो हमें शौक नहीं है, कोई मजबूरी है हमारी। हमारी मजबूरी यह है कि सरकार हमसे हमारी नागरिकता छीनना चाहती है। और ये शर्मनाक बात है कि एक तरफ बीजेपी ने तो अपना एजेंडा क्लियर किया है, बीजेपी का एजेंडा क्लियर है जब से वो सत्ता में आई है कि उसका एजेंडा है कि मुसलमानों पर जुल्म ढोया जाए, मुसलमानों पर जुल्म किया जाए, और अब वो जुल्म की इंतहा इतनी बढ़ गई है कि अब वो हमारे अस्तित्व, हमारे वजूद, हमारी नागरिकता को छीनना चाह रहे हैं। लेकिन शर्मनाक बात यह नहीं कि बीजेपी क्या करना चाहती है, क्योंकि बीजेपी जो करना चाहती है उसने बता दिया है। सवाल उन पे है जो बीजेपी की मुखालफत करते हैं, वो क्या करना चाहते हैं। इतने सारे B J P, non B J P states हैं जहां कांग्रेस की सरकार है, जहां किसी और पार्टी की सरकार है, यहां भी शिवसेना, एन सी पी और कांग्रेस की सरकार है। उन लोगों को अपना पोजीशन क्लियर करना पड़ेगा। अब मैंने सुना कि कल कुछ लोग मिलकर आए और बोला कि Mumbaibaugh का धरना खत्म हो जाएगा क्योंकि होम मिनिस्ट्री ने आश्वासन दिया है कि NRC महाराष्ट्र के अंदर नहीं होगा। वो NRC पर आश्वासन दे रहे हैं लेकिन एनपीआर पर आश्वासन नहीं दे रहे हैं। NRC काफी नहीं है कि ये बोलना कि NRC नहीं होगा। ये बात तो बीजेपी भी संसद के अंदर बोल रही है कि अभी हमारा NRC कराने का कोई कोई ऐसा आ, सोचा नहीं है हमने, अभी हम NRC कराने की बात नहीं कर रहे। एक अप्रैल से वो बैकडोर से NRC लेकर आ रहे हैं जिसका नाम है national population register N P R. अगर ये धरना उठेगा, ये धरना जब उठेगा जब महाराष्ट्र का होम मिनिस्टर, महाराष्ट्र का चीफ मिनिस्टर, महाराष्ट्र की सरकार लिखित में यह देगी, एक रेजोल्यूशन पारित करेगी असेंबली के अंदर कि महाराष्ट्र के अंदर एनपीआर हम नहीं होने देंगे। ये हमारी बहुत सिंपल डिमांड है। ये बोलना कि हम NRC के खिलाफ हैं, ये बोलना कि हम CAA के खिलाफ हैं, ये काफी नहीं है। जब तक आप एनपीआर पे पोजीशन नहीं लेंगे, जब तक आपकी कोई बात आपकी हर बात बेमानी है, आपकी हर बात खोखली है। अब देश भर में जो NRC होने वाला है वो NRC असम की तरह नहीं होने वाला है। उस NRC में आपसे कागज पहले कदम में नहीं मांगे जाएंगे। पहले कदम में एनपीआर के अफसर आपके घरों में आके आपसे सवाल पूछ के, सवालों के जवाब लेके एक लिस्ट बनाने वाले हैं, उसके आधार पर आपसे नागरिकता छीनने वाले हैं। तो सबसे जरूरी है कि एक अप्रैल से पहले महाराष्ट्र की सरकार को ये चेतावनी देना चाहते हैं, महाराष्ट्र की सरकार से ये अपील करना चाहते हैं, महाराष्ट्र की सरकार से ये रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, इकतीस मार्च तक का समय है, आप एनपीआर को महाराष्ट्र के अंदर रोक दीजिए, वरना हमारा जो पोजीशन है वो तो क्लियर है।
आप कल को NRC करवाएं या एनपीआर करवाएं, ना NRC में हम कोई कागज दिखाएंगे और ना एनपीआर में आपके सवालों का कोई जवाब देंगे। आखिरी अपील के साथ, जब मैं अलग अलग इलाकों में जाता हूं तो अलग अलग इलाकों में बोर्ड लगा रहता है कि मुंब्रा में आपका स्वागत है, बाइकला में आपका स्वागत है। अपने इलाके के बाहर एक बोर्ड लगा दीजिए, इकतीस मार्च को लगा दीजिए कि एक अप्रैल को एनपीआर के अफसरों का यहाँ स्वागत नहीं है। हम एनपीआर के अफसरों को अपने घर में नहीं आने देंगे, हम एनपीआर को नहीं मानते। और जब तक महाराष्ट्र की सरकार ये बात क्लियर नहीं करती, एनपीआर पे अपना पोजीशन क्लियर नहीं करती, ये मेरी आपसे दरख्वास्त है, ये डिसीजन आप लोगों का है, आप लोग डिसीजन लेंगे, लेकिन जब तक अपना एहतजाज, अपना धरना चालू रखिए, जब तक एनपीआर पे महाराष्ट्र सरकार अपना पोजीशन क्लियर नहीं करती। फिर से अपील, कुछ मर्द जाके आपके बिहाफ पर डिसीजन नहीं लेंगे, आप अपने डिसीजन, इस मूवमेंट के डिसीजन आप तमाम लोग लेंगे, क्योंकि ये मूवमेंट अगर आज खड़ा हुआ है तो आपकी कुर्बानी की वजह से खड़ा हुआ है। माओ ने, नानियों ने, दादियों ने, बहनों ने कुर्बानी दी, इसीलिए ये मूवमेंट आज यहां तक आया है कि नरेंद्र मोदी के पास भी कोई जगह नहीं रह गई कि NRC को वो खुलेआम बोले और अपनी शक्ल दिखा पाए। इसका क्रेडिट माओ को, बहनों को, नानियों को, दादियों को जाता है। तो अगर क्रेडिट आपको जाते हैं तो फ्यूचर भी आप डिसाइड करेंगे, आप डिसाइड करेंगे कब तक जाएगा। कल को सरकार से कोई डेलीगेशन बना मिलने जाना है तो आप डेलीगेशन डिसाइड करेंगे, आप लोग डेलीगेशन में मिलने जाएंगे, चाहे होम मिनिस्टर हो चाहे मुख्यमंत्री हो, और आप लोग डिसाइड करेंगे आने वाले दिनों में मूवमेंट कहाँ जाएगा। हमारी तरफ से पोजीशन क्लियर है, ना हम NRC को मानते, ना एनपीआर को मानते, ना CAA को मानते। ये तीनों कानून कोई अलग कानून नहीं है, ये कॉम्बो पैकेज है। ये कॉम्बो पैकेज हमारे देश को बर्बाद करने के लिए आया है और हमने कसम खाई है तुम्हें जो करना है कर लो, हम देश को बर्बाद नहीं होने देंगे। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। एहतजाज को जारी रखिए, जब जब जज्बे की जरूरत पड़ती है मैं आपको याद करता हूं और आप तमाम लोगों से मुझको जज्बा मिलता है। इनकलाब जिंदाबाद।
जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। अस्सलाम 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 अस्सलाम। पैसे लगेंगे, पैसे लगेंगे इस ड्यूटी करने के।